हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए न्यू और बहुत ही यूज़फुल वीडियो लेकर आई हूँ। किचन में हम सभी लेडीज़ सुबह से शाम तक काम करते हैं और किचन में हमारे कुछ ऐसे साथी होते हैं, अगर ये अच्छे से काम करते हैं, नीट क्लीन होते हैं तो हमारा काम बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाता है और काम करने का मन भी करता है। तो यहाँ पर सबसे पहली टिप मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चक्कू को लेकर। चक्कू का काम कई बार किचन में लगता है, हम लोग सुबह से शाम तक कितनी बार यूज़ करते हैं और अगर चाकू अच्छे से काम करता है तो हमारी कटिंग चॉपिंग बहुत ही जल्दी और अच्छे से हो जाती है। तो यहाँ पर मेरे पास देखिए कई सारे चाकू है, ऐसे ही हमारे पास कितनी सारी चाकू इकट्ठी हो जाती है क्योंकि जैसे ही इसकी धार ख़राब होती है तो हम लोग मार्केट से न्यू ले लेते हैं। तो आज मैं आपके साथ ऐसी टिप शेयर कर रही हूँ जिससे आपकी पुरानी चाकू भी बिल्कुल नई जैसी हो जाएगी, साफ़ भी होगी और इसकी धार भी तेज़ होगी। तो यहाँ पर मेरे हाथ में है एक सैंड पेपर। ये सैंड पेपर आपको किसी भी हार्डवेयर के शॉप पर बहुत ही इजीली मिल जाएगा। ये मीटर में मिलेगा आपको और बहुत ही सस्ता आता है। ये वाइट वॉश करने वाले भैया जो होते हैं उन लोगों के पास होता है ये, वही वाला सैंड पेपर है ये। तो यहाँ पर सैंड पेपर लेकर ये देखिए मैं सबसे गंदी जो नाइफ है उसको उसे आपको साफ़ करके दिखा रही हूँ। पहले इसे थोड़ा सा गीला कर लेंगे और ये देखिए इन सभी चाकू को मैं साइड में रख के इसे आपको साफ़ करके दिखाती हूँ। ये चाकू से मैं अगर गैस पर कुछ गर्म करके कट करना हो बॉटल्स वगैरह तो उसके लिए यूज़ करती हूँ। और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ये गंदी हो रखी है, इसमें पूरा प्लास्टिक चिपका हुआ है, चाकू पूरी जली हुई है। तो इस तरीके से रब करने से बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है और इसी सैंड पेपर से ये बहुत ही अच्छे से इसकी धार भी तेज़ हो जाएगी। ये देखिए कितने अच्छे से आप देख सकते हैं कि सारी गंदगी चाकू से निकल रही है। और यहाँ पर चाकू को मैंने घिस लिया है और आपको वॉश करके दिखाती हूँ। ये देखिए चाकू कितने अच्छे से साफ हो गया है। और अब इसी सैंड पेपर को फोल्ड कर लेंगे, दो तीन तय फोल्ड करके, और इसके ऊपर आप इस तरीके से चाकू को रगड़ेंगे तो इसकी धार बहुत ही तेज़ हो जाती है। ट्रस्ट मी फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से इस पर धार लग जाती है। और इसी सैंड पेपर से आप जो कैंची होती है उस पर भी धार लगा सकते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे से इस पर धार लगती है और बहुत ही अच्छे से हमारा चाकू एकदम तेज़ हो जाता है। और यहाँ पर देखिए मैंने अच्छे से रगड़ लिया है, लेकिन इस काम को जब भी आप करें तो थोड़ा ध्यान से आपने करना है। और यहाँ पर चाकू की जो धार है बहुत ही तेज़ हो गई थी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं चाकू भी बहुत ही अच्छे से साफ़ हो गया है, साथ ही इसकी धार भी तेज़ हो गई है। तो इस तरीके से आप अपनी पुरानी बेकार पड़ी चाकू को फिर से यूज़ में ला सकते हैं। और यहाँ पर दूसरी टिप है मेरी इस तरीके की हांडी को लेकर, या फिर कढ़ाई में आपने देखा होगा कि पीछे का बेस जो होता है बहुत ही ज़्यादा काला हो जाता है, उसे हम कितना भी रगड़ते हैं, ये जो तार वाला जूना होता है इसका भी यूज़ करते हैं, लेकिन आपको मैं बताऊं कि इससे भी ज़्यादा ये जो सैंड पेपर है अच्छे से काम करता है।
एक दो बार रब करने से ही ये बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है। मेरे पास ये सैंड पेपर ख़त्म हो गया था तो काफ़ी टाइम से इस हांडी को मैं यूज़ कर रही थी और आप पीछे से इसका बेस देख सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा काला हो गया है। और सैंड पेपर जो होता है वो कॉटन के ऊपर लगा होता है, तो एक साइड जो होता है इसका सरफेस स्मूथ होता है और एक साइड हार्ड होता है। और यहाँ पर जो हांडी है इसके पीछे के बेस को थोड़ा सा इस तरीके से स्क्रबर से गीला कर लेंगे और इसी सैंड पेपर से रब करेंगे। ट्रस्ट मी फ्रेंड, बहुत ही इजीली ये साफ़ हो जाता है। इस तरीके से आप कढ़ाई के जो बेस होता है उसे भी साफ़ कर सकते हैं। ये देखिए, एक दो बार रगड़ने से ही कितनी अच्छी तरीके से ये हांडी का जो बेस यहाँ पर पीछे से ये तांबा लगा हुआ है, बिल्कुल नज़र ही नहीं आ रहा था, कितने अच्छे से ये साफ़ हो रहा है। और यहाँ पर हांडी को देखिए मैंने अच्छे से रगड़ लिया है। आप रिज़ल्ट बिल्कुल अपने सामने देख सकते हैं, बिल्कुल अच्छे से ये साफ़ हो गया है। और चलिए मैं आपको वॉश करके दिखाती हूँ। और ये देखिए मैंने हांडी को वॉश कर लिया है और आप रिज़ल्ट देख सकते हैं कितने अच्छे से जो ऊपर कालिख लगी हुई थी पूरी उतर गई है। और इसी तरीके से आप अंदर से भी साफ़ कर सकते हैं। और चलिए यहाँ पर जो मेरे पास तवा है वो भी बहुत ही ज़्यादा बेकार हो गया है। ये देख सकते हैं कि ऊपर पूरी जब भी हम लोग पराठे वगैरह बनाते हैं तो तवा हमारा बिल्कुल काला हो जाता है और इसे भी हम इसी सैंड पेपर से साफ़ कर लेंगे और बहुत ही आसानी से फ्रेंड इससे ये साफ़ होता है। तो आप लोग भी इसे लाकर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इजी हो जाता है इससे किचन में चीज़ों को साफ़ करना। और किचन में अगर बर्तन साफ़ होते हैं, चीज़ें साफ़ होती हैं तो काम करने का भी मन करता है। और किचन में जो चीज़ें खाने पीने की चीज़ें साफ़ करने या बनाने के लिए होती हैं उनका साफ़ सुथरा रहना भी ज़रूरी है। और ये देखिए इसी तरीके से तवे को यहाँ पर मैं घिस लूँगी और ये भी बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है। जब भी हम लोग पराठे वगैरह बनाते हैं और ऑयल घी यूज़ करते हैं तो इसी से तवा हमारा काला होता है।
और ये देखिए तवे से कितनी कालिख निकल रही है। यहाँ पर एक से डेढ़ मिनट तक मैंने तवे को अच्छे से इस सैंड पेपर से रगड़ लिया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से हमारा तवा साफ़ हो गया है। इसे मैंने वॉश भी कर लिया है और आप रिज़ल्ट देख सकते हैं। अगर पर डे हम इसे साफ़ करेंगे तो हमारा तवा बिल्कुल सफ़ेद हो जाएगा। तो I hope friends आपको ये सैंड पेपर से इन चीज़ों को साफ़ करने का ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। Thanks for watching, bye bye.